नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। Gyanvapi मस्जिद में सर्वे को लेकर सुनवाई पूरी हो गई है। High Court ने फैसला सुरक्षित रख लिया। अब 3 अगस्त को High Court अपना फैसला सुनाएगा। High Court में घंटों तक इस मामले में सुनवाई चली। फैसला आने तक ASI के सर्वेक्षण पर रोक बरकरार रहेगी। अब 3 अगस्त तक अंतरिम आदेश प्रभावी रहेगा। लेकिन High Court के रवैया को देखकर संभावना यही जताई जा रही है कि फैसला हिंदू पक्ष के हित में आएगा और ASI Survey की इजाजत दी जाएगी। इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
क्या कुछ हुआ Gyanvapi मामले में?
देखिए, कोर्ट में सुनवाई कल से चल रही थी, आज भी सुनवाई हुई क्योंकि कल पूरी सुनवाई नहीं हो पाई थी।
जी बिल्कुल।
कुछ दलीलें दी गई थी और कुछ बचे हुए थे, हिंदू पक्ष की दलील भी, मुस्लिम पक्ष की दलील भी।
हम्म।
कल जो दलील दी गई थी उसमें मुस्लिम पक्ष ने बार बार यही कहा कि अगर ASI से सर्वे कराते हैं तो सर्वे का एक महत्वपूर्ण पार्ट जो हिस्सा जो है वो हिस्सा है खुदाई करना। खुदाई के बिना कुछ पता ही नहीं चलेगा।
जी।
तो खुदाई जब करेंगे तो स्ट्रक्चर प्रभावित होगा, क्योंकि खुदाई दीवार के आसपास भी हो सकती है, और इसीलिए इस मामले को यहीं दबा देना चाहिए, ASI से सर्वे की जरूरत नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जब ये मामला कोर्ट में गया है, जब बात यहां पर मंदिर और मस्जिद की हो रही है, जब बात ये हो रही है कि भगवान विश्वेश्वर की पूजा वहां पर पहले होती थी, अब क्यों नहीं हो, बात ये हो रही है कि दीवारों के ऊपर जो बाउंड्री वॉल है उस दीवार पर जो श्रृंगार गौरी की मूर्तियां हैं उसकी पूजा पहले होती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
1991 के बाद धीरे-धीरे इसे कोर्ट के आदेश से ही बंद कर दिया गया। तो फिर जिन महिलाओं ने ये मामला दायर किया है कि हमें भाई श्रृंगार गौरी की पूजा करने का अधिकार दे, अगर राइट्स ऑफ प्रेयर किसी भी धर्म के लोगों को है तो हिंदुओं को भी होना चाहिए।
जी।
इसमें सेकुलरिज्म और समानता का सवाल नहीं उठता है।
बिल्कुल सही बात है। हम्म।
ये सबके लिए एक अधिकार है कि हमें अपनी देवी देवताओं की पूजा करने का अधिकार होना चाहिए। इसलिए अब जब सबूतों की बात हो रही है तो सबूत आएगा कैसे? सबूत के लिए तो जरूरी है कि सर्वे कराना पड़ेगा। और जब इन लोगों ने बार-बार ये कहा कि सर्वे से नुकसान होगा, क्योंकि इनके पास दो ही तर्क हैं। एक तर्क इस बात को लेकर है कि जब वर्शिप एक्ट, जो स्पेशल एक्ट लाया गया था, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट, उसमें 1991 के उस एक्ट में साफ कहा गया है कि अब 1947 के बाद किसी भी जो पूजा स्थल है उसके स्ट्रक्चर में परिवर्तन नहीं किया जाएगा।
बिल्कुल।
यानी कि अगर कोई मंदिर है तो उसको तोड़कर हम मस्जिद गुरुद्वारा नहीं बना सकते, कोई मस्जिद है तो उसे तोड़कर हम मंदिर या कुछ और नहीं बना सकते। अगर बार-बार जो जिक्र किया जा रहा है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के, तो उसमें यह मामला सामने नहीं आता है, क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की सुनवाई हो रही थी तो सुप्रीम कोर्ट में भी यह कहा गया था कि जो वर्शिप एक्ट है उसके खिलाफ ही आता है, इसलिए ये केस, ये मामला जो है वो मेंटेनेबल नहीं है, मेंटेन नहीं हो सकता, इसको रिजेक्ट कर देना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट में भी उस दौरान कहा गया था और जजों ने कही थी ये बातें कि आप प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का जिक्र मत कीजिए, अगर कोई कानून लाया गया है तो कानून खत्म भी किया जा सकता है और उस एक्ट के अंदर कितनी खामियां हैं हम अभी उसके ऊपर चर्चा नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल सही बात।
इस पर चर्चा Gyanvapi पर है, तो आप सिर्फ Gyanvapi को लेकर ही चर्चा कीजिए। इसीलिए डिस्ट्रिक्ट जज के पास यह मामला सुप्रीम कोर्ट से आ गया था और अब डिस्ट्रिक्ट जज ने जब यह फैसला सुना लिया है कि ASI से सर्वे कराया जाना चाहिए ताकि सबूत बाहर आए, तो फिर ये लोग सुप्रीम कोर्ट पहुंचे। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को पहले भी उलझाया था और फिर उलझा दिया।
फिर उलझा रही है, सही बात।
जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को High Court के पास भेजने से पहले एक बात कही कि दो दिन तक यानी 26 जुलाई के 5 बजे शाम तक ये स्टे लगा रहेगा, रोक लगा रहेगा, ASI का सर्वे नहीं होगा।
हाँ, लगा रहे।
इसका मतलब यह था कि 26 जुलाई के 5 बजे तक High Court को यह निर्देश दिया गया है कि आप इस पर सुनवाई शुरू करें और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को यह पता था कि अगर इस पर सर्वे के लिए फैसला अगर High Court में आना है तो उसके लिए दोनों पक्ष की दलीलें सुनी जाएगी और ये दलीलें जब सुनी जाएगी तो एक दो दिन में मामला नहीं सुलटेगा।
हाँ। बिल्कुल।
अब इसे आगे बढ़ाया जाएगा, इसलिए जिम्मेदारी अपनी न रखें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में इस समय सवालों के घेरे में कई जज आ गए हैं, सबके ऊपर सवाल उठ रहा है, उनके वर्डिक्ट, उनके फैसले के ऊपर सवाल उठाया जा रहा है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने जो गेंद है वो High Court के पल्ले भेज दिया। अब High Court में दो दिनों तक सुनवाई हुई और सुनवाई के बाद जो दलीलें दी गई, अब फैसला सुरक्षित रखा गया है कि तीन तारीख को यह फैसला आएगा। अब जो दलीलें दी गई है उसमें High Court में जो संकेत मिले हैं वो इसी बात के लिए है कि मुस्लिम पक्ष के पास दो आधार है। एक आधार है इसकी मेंटेनेबिलिटी के लिए और दूसरा आधार है कि जो स्ट्रक्चर है वो सुरक्षित रखे। अब इन्हीं दोनों के बीच मुस्लिम पक्ष ने दलीलें दी, जबकि हिंदू पक्ष ने कहा कि हम जो सर्वे करने की बात कर रहे हैं, जो जिला अदालत से हमें आदेश मिला है, उसमें कहीं भी यह नहीं किया गया है कि आप दीवार के आसपास खुदाई करें। खुदाई का प्रावधान ही नहीं है। खुदाई जहां भी होगी वो उन जगहों पर है जहां पर परती जमीन है, जहां कोई स्ट्रक्चर नहीं है। लेकिन इन लोगों ने कहा कि परती जमीन के आसपास वजू खाना है, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने सील कर रखा है। अगर आप वहां खुदाई करेंगे, वजू खाना जो है वहां पर नुकसान हो सकता है। उसका भी जब High Court के चीफ जस्टिस ने एक सवाल किया कि आप भरोसा क्यों नहीं कर रहे कि आपको यह देखना चाहिए कि जब इन लोगों ने कह दिया कि खुदाई से नुकसान नहीं होगा तो भरोसा करना चाहिए आपको। मुस्लिम पक्ष ने कहा हमें भरोसा नहीं है हिंदू पक्ष के ऊपर, ASI के ऊपर। तभी जज साहब ने यह भी कहा कि अगर आपको इन लोगों पर भरोसा नहीं, आपको आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया पर भरोसा नहीं, तो फिर आप कहेंगे कि न्यायपालिका पर भी भरोसा नहीं। जब आपको किसी के ऊपर भरोसा ही नहीं है तो कोर्ट में आने की जरूरत क्या है? भरोसा करना पड़ेगा। ये दलीलें जो हुई है, उन दलीलों से तो यही लगता है कि फैसला सुरक्षित है, लेकिन फैसले संभावित तरीके से यही है कि सर्वे किया जाना पड़ेगा और सर्वे के रोकने के आदेश के खिलाफ ही High Court का फैसला आएगा, यानी सर्वे जारी रहेगा। और सर्वे जारी रखने के पीछे एक कारण है, क्योंकि High Court को यह लगता है कि सर्वे से सबूत आएंगे, सबूत किसके पक्ष में आएंगे ये देखना पड़ेगा। अगर मुस्लिम पक्ष को लग रहा है कि ये मंदिर को तोड़कर नहीं बनाई गई मस्जिद है, तो फिर उसमें इनको डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सबूत सामने आएंगे, दीवारों पर पता चलेगा कि ये किस काल समय का है, इसमें आर्किटेक्ट जो यूज किया गया है ये किस समय का है, इसके पत्थर जो हैं वो कहां से लाए गए, या फिर पहले ही मंदिरों में पत्थर थे उसी का इस्तेमाल किया गया। क्योंकि अभी जो वीडियोग्राफी सर्वे पिछली बार हुआ था, जिसमें कुछ डमरू मिले, कुछ कमल के निशान मिले, कुछ और जो मूर्तियां मिली है, उससे तो इस बात का संकेत मिल रहा है कि वहां पर खुदाई के बाद भी कई सबूत मिलेंगे। और ये सबूत इसी बात का संकेत दे रहा है कि Gyanvapi का जो पूरा परिसर है, जो Kashi Vishwanath मंदिर जो है, उसी का एक एक्सटेंशन है, जो प्राचीन Kashi Vishwanath मंदिर था वहां था। और ये भारतीय इतिहास का सब्जेक्ट भी है, भले ही उसे दबा दिया गया है, लेकिन ये बात सही थी और इसे प्रमाणित किया जा रहा है कई ऐतिहासिक किताबों में कि औरंगजेब के समय में मंदिरें तोड़े गए थे। और ये सिर्फ हिंदुस्तान की बात नहीं है, पूरी दुनिया में जहां जहां आक्रमण हुए हैं, जहां जहां आक्रमणकारी आए हैं, वहां पर वहां के पूजा स्थल तोड़े गए, वहां के इमारतें तोड़ी गई, चाहे युगोस्लाविया हो, चेकोस्लोवाकिया हो, मंगोलिया हो या अरब के देश हो, पर्सिया हो या फिर भारत हो, हिंदुस्तान हो, ये हर जगह की बात है और इसी बात को आगे बढ़ाया जा रहा है। यानी सर्वे होगा, सबूत आएंगे और उन सबूतों के आधार पर अब आगे फैसला होना है। फैसला में समय लगेगा, लेकिन एक बात तो है कि इस पूरे प्रकरण में सुप्रीम कोर्ट की जो हर समय भूमिका रही है वो संदेहास्पद रही है। सुप्रीम कोर्ट ने पिछली बार भी जब जिला अदालत के बाद डायरेक्ट जो High Court में मामला चल भी रहा था, फिर भी कुछ लोग सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए और सुप्रीम कोर्ट जाने के बाद इन लोगों ने अपील की कि ये तो पूरा का पूरा मामला ही गलत दिशा में जा रहा है, इसमें याचिका देने का अधिकार ही लोगों के पास नहीं है। तो उस समय भी सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को खींचने की कोशिश की थी। ये मामला जितना खींचेगा, अविश्वास और विश्वास के बीच की कड़ी उतनी ही कमजोर होगी। ये तो सामान्य तरीका है कि काशी में या मथुरा में भगवान श्री कृष्ण हो या भगवान शिव हो, जहां पर जिसकी आस्था ज्यादा जुड़ी है वहां पर उन लोगों को कुछ अधिकार दो और दूसरे की आस्था जहां जुड़ी है वहां से पहला पक्ष है जो पीछे हटे। अब अगर ऐसा नहीं होता है तो समस्याएं पैदा होगी और उन समस्याओं को पैदा होते होते अब इतने साल हो गए हैं कि अगर जल्द कोर्ट के माध्यम से भी यह फैसला नहीं आएगा तो समस्या और जड़ों तक बढ़ेगी, क्योंकि जिस तरीके से लंबे समय तक बाबरी मस्जिद का विवाद चला, ये मुद्दे चलते रहे और उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, मंदिर बन रहा है, अब कौन सा विवाद वहां पर बाबरी मस्जिद को लेकर है किसी राजनीतिक पार्टी के पास? अब वो मुद्दा भी नहीं है, मुद्दा जिंदा करने के लिए भी नहीं है कि यहां पर बाबरी बाबरी मस्जिद तोड़ा गया, उसके बाद यहां मंदिर बन रहा है भगवान श्री राम का। तो ये मुद्दे जितने दिन तक खींचते जाएंगे वैमनस्यता उतनी बढ़ती जाएगी। कोर्ट को जल्द से जल्द फैसला देना चाहिए और किसी के पक्ष में फैसला हो, फैसला जल्द ही आना चाहिए। इसे उलझाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए जैसा कि मुस्लिम पक्ष बार-बार करने की कोशिश कर रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
धन्यवाद।
तो ये सब सुनने के बाद आप खुद ही समझ गए होंगे कि Gyanvapi मामले में फैसला किसके पक्ष में आने वाला है। वहीं कोर्ट ने कई बार मुस्लिम पक्ष से ये सवाल किया है कि आखिर उन्हें ASI Survey से इतना परहेज क्यों है। वहीं मुस्लिम पक्ष का इस मामले में कहना है कि खुदाई करने से मस्जिद के स्ट्रक्चर को नुकसान पहुंच सकता है, लेकिन ये बात तो पहले से ही तय है कि बिना ढांचा को नुकसान पहुंचाए ASI Survey होगा। हालांकि अब सबकी नजरें 3 अगस्त पर टिकी है कि Gyanvapi का फैसला किसके पक्ष में जाता है, हिंदू पक्ष के या फिर मुस्लिम पक्ष के। फिलहाल के लिए किस्सा यूपी का में इतना ही। देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।